नमस्कार, Desh Ki Baat में आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। नरेंद्र मोदी की सरकार Waqf कानून में संशोधन का प्रस्ताव लेकर आई संसद में तो हंगामा मच गया। हालाँकि Waqf कानून में सुधार हो, Waqf की व्यवस्था में सुधार हो, इसके लिए दो महत्वपूर्ण सिफारिशें देश के सामने थी लंबे समय से। एक तो संसद की संयुक्त समिति की थी, जेपीसी की सिफारिश थी कि Waqf कानून में समय के अनुरूप पारदर्शिता लाने के लिए सुधार होने चाहिए, और दूसरी सिफारिश थी सच्चर कमीशन की। राजेंद्र नाथ सच्चर के अध्यक्षता में जो कमीशन बना था, जिस आपने देखा होगा सच्चर आयोग की रिपोर्ट, सच्चर आयोग की रिपोर्ट बड़ी उसकी चर्चा होती है मुसलमानों की स्थिति देश में क्या है उसके संदर्भ में। उसी सच्चर आयोग की रिपोर्ट में ये बात कही गई थी कि Waqf की भी तबीयत नासाज है, वहाँ भी दवा की ज़रूरत है, वहाँ भी व्यवस्था सुधारी जानी चाहिए। तो Waqf को और ज़्यादा पारदर्शी बनाने के लिए उसमें गरीब और वंचित जो मुसलमान हैं, उसमें भी खास तौर पर बच्चे और महिलाएं, उनको ज़्यादा लाभ कैसे मिले और Waqf की संपत्तियां प्रमाणित कैसे हों, प्रामाणिक कैसे हों और उनका उपयोग केवल और केवल गरीब मुसलमानों के लिए ही हो, उस पर कब्जा नहीं हो, उस पर दबंग लोग अपने अधिकार में उसको नहीं ले लें और मुकदमों की लंबी फेहरिस्त से दूर रहे Waqf. उसके लिए बिल आया तो हंगामा मच गया। पहले तो विपक्ष को उम्मीद ये थी कि चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार, इन दोनों की पार्टियां भाजपा को ये बिल लाने की अनुमति नहीं देंगी और अगर भाजपा जिद करके लाएगी तो लोकसभा में ये दोनों दल भाजपा के खिलाफ खड़े हो जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। टीडीपी ने भी समर्थन किया और नीतीश बाबू के जेडीयू ने भी समर्थन किया और भरपूर किया। लेकिन अंततः फिर शाम होते होते बृहस्पतिवार को जिस दिन ये बिल आया उस दिन शाम होते होते सरकार की ओर से किरण रिजिजू ने ही ये प्रस्ताव रखा कि इसको ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को भेज दिया जाए, जेपीसी को, और ताकि वहाँ इस पर और व्यापक विचार विमर्श हो जाए, जो फिर जेपीसी से जो राय बनकर आए उसके अनुरूप फिर बिल संसद में रखा जाए पास होने के लिए। अब जेपीसी का गठन स्पीकर करेंगे सभी दलों से बातचीत करके।
मुझे लगता है शायद ये, शायद मैं श्योर शायद ये पहला विधेयक होगा जिसको मोदी सरकार के अब तक के कार्यकाल में जेपीसी में भेजा गया है। इससे पहले विधेयक सामान्यतः जो विधेयक आया वो थ्रू हुआ, पारित हुआ। खैर, आज की चर्चा का विषय मेरा ये कि Waqf में सुधार को लेकर जो बिल लाने की बात सरकार ने की और बिल लाई सरकार जो, उसमें मूल रूप से क्या है? एक, एक तो ये कि भाई आप कहीं भी अपना रुमाल रख दो कि ये जमीन हमारी हुई है, ऐसा नहीं चलेगा। कागज पत्थर दिखाने होंगे। Waqf की संपत्ति Waqf की ही रहेगी, लेकिन उसका रजिस्ट्रेशन, उसका पंजीयन जिला अधिकारी के कार्यालय में होगा। कागज तो वहीं रहेंगे, कौन बताएगा कि ये जमीन किसकी थी? और तीसरी बात कि भाई मौखिक तौर पर यह नहीं माना जाएगा कि जमीन फलाने Waqf को दान दे दी थी, उसका वक्फनामा होना चाहिए, यानी रिटर्न डॉक्यूमेंट होना चाहिए। और इसके प्रबंधन में जो कमेटियां होती हैं उनमें महिलाओं की भागीदारी हो, उसमें समाज के अन्य बड़े प्रभावशाली वर्गों के लोग शामिल हों, तेज तर्रार सक्षम अधिकारी शामिल हों, ताकि Waqf ठीक से चले। ये मोटे तौर पर इतनी बातें हैं उसमें। लेकिन उसको बता दिया गया कि ये इस्लाम पर आ, आ, हमला है, ये मुसलमानों की आज़ादी छीनने की बात है। कहा गया कि जी धार्मिक मामले में हस्तक्षेप करना चाहती है मोदी की सरकार। इतनी तिलमिलाहट क्यों है, इतनी बिलबिलाहट क्यों है Waqf को लेकर? सच्चाई ये है कि देश में आप किसी राज्य में चले जाइए, मोटे तौर पर दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार और महाराष्ट्र, यहाँ के Waqf ज़्यादा संपन्न है। नौ लाख एकड़ से ज़्यादा ज़मीन है Waqf के पास। सेना और रेल के बाद सबसे ज़्यादा भू संपत्ति Waqf के पास है। लेकिन अब इसका हो क्या रहा है और संकट क्या है? ज़्यादातर जगह Waqf कुछ प्रभावशाली लोगों ने अपने अपने इलाकों में Waqf की संपत्तियों का आर्थिक दोहन अपने हिसाब से करना शुरू कर दिया, चाहे कब्रिस्तान हो, चाहे मजार हो, चाहे दरगाह हो, चाहे कोई हो। इसका अवधारणा ये थी कि लोग अपनी संपत्ति इसलिए Waqf को दे जाते थे कि ताकि समाज में गरीब लोगों की, वंचित लोगों की उससे सेवा हो पाए। सेवा एवा तो हो गई किनारे, मेवा का खेल चलने लगा। जो दबंग रहा उसने मेवा का बोरा भरा और अपने घर ले गया Waqf के नाम पर। तो जो बंदर बांट था ना Waqf में, ये सक्षम लोगों के पास ही तो था। अक्षम और निर्बल तो बेचारा क्या मेवा पाएगा।
आप बताइए, Waqf की संपत्तियों में देश भर में नौ लाख एकड़ की जो संपत्तियाँ हैं और उनसे जो आर्थिक आय हो रही है, उसको आप एक सेकंड के लिए दिमाग में रखिए और अपने आसपास, अपने शहर ज़िले में देखिए कि Waqf की संपत्तियों से कितने गरीब मुसलमानों का पेट पल रहा है, शिक्षा दीक्षा, उनकी संतानों को शिक्षा दीक्षा हो रही है, तलाकशुदा महिलाओं को रोजी रोटी मिल रही है, कितने लोगों को, जरा पता कर लीजिए। Waqf का सारा गोरख धंधा ही बड़े लोगों का है, प्रभावशाली दबंगों का है। मुस्लिमों में जो सक्षम है, ये उनके हाथ का खिलौना है Waqf. अब इसको अगर आप गरीब के लिए बनाना चाहेंगे तो स्वाभाविक है जो अभी तक Waqf की मलाई खा रहे थे वो चिल्लाएंगे, हल्ला मचाएंगे। तेलंगाना में एक फाइव स्टार होटल है मैरियट, उसको ही घोषित कर दिया, बोले भी Waqf का है, बवाल मच गया। बोले हम कैसी बात कर रहे हो। अभी एक हाईकोर्ट ने, एक राज्य के हाईकोर्ट के जज ने कहा, Waqf का एक मामला गया था तो उसने डांट कर कहा कि आपका बस चले आप तो लाल किला और ताजमहल दोनों पे Waqf की पट्टी लगा दोगे, तख्ती लटका दोगे। ये कौन लोग हैं जो Waqf Waqf खेल रहे थे देश में? नरेंद्र मोदी ने उसी नेक्सस को तोड़ने के लिए ये व्यवस्था करने का फैसला किया है। व्यवस्था कुछ दिन टल गई लेकिन हटेगी नहीं, बदले ऐसा नहीं होगा कि व्यवस्था न बदली जाए या वो प्रस्ताव रद्द हो जाए, नहीं, जेपीसी के जरिए आ जाएगी बात। मूल प्रश्न है कि Waqf से गरीब लोगों को लाभ होना चाहिए, जो Waqf का मूल सिद्धांत था उस पर काम होना चाहिए। Waqf संपन्न लोगों के जेब भरने का साधन नहीं ना। और कितने गरीब लाभान्वित हो रहे हैं ये एक सर्वे करा लीजिए Waqf की संपत्तियों पर, आपको देश में सामने पता लग जाएगा। और वही लोग मुस्लिमों के प्रवक्ता के तौर पर भी सामने हैं, चाहे मुस्लिम पार्लियामेंट मेंबर्स को ले लीजिए या आ, समाज के अन्य विभिन्न क्षेत्रों में जो संपन्न मुस्लिम हैं उनको ले लीजिए, इमामों को ले लीजिए, धर्मगुरुओं को ले लीजिए, गद्दी नशीनों को ले लीजिए जो दरगाहों में है। वहां गरीब को तो बिरयानी मिल जाए उतना ही बहुत है, उसके आगे कहां उसको कुछ मिल रहा है। बिरयानी मिल जाए समझ लीजिए उसका जीवन तर गया, चाहे अजमेर शरीफ का मामला हो और चाहे निजामुद्दीन औलिया का मामला हो। तो इस पर नरेंद्र मोदी ने एक बड़े नेक्सस को तोड़ने के लिए प्रहार किया, तो स्वाभाविक है बिलबिलाहट भी होगी और तिलमिलाहट भी होगी। ऐसे ही एक उदाहरण और देता हूं। मोदी ने ये देश के स्तर पर किया Waqf को सुधारने का काम, और योगी आदित्यनाथ ने ऐसा ही एक काम उत्तर प्रदेश में किया Nazul की व्यवस्था को सुधारने का।
समझ लीजिए, बहुत अंतर नहीं दोनों में, मोटिव दोनों में एक ही है। अब Nazul की जमीन का भी जरा खेल समझ लीजिए। जो दादा पहलवान था इलाके का, नेता हो, अभिनेता हो, बाहुबली हो, दबंग हो, उन सबने Nazul की जमीनें कब्जा कर ली, उनसे खा कमा रहे हैं, अरबों रुपए की संपत्तियां हैं। आप देखिए, जैसे मैंने Waqf के लिए कहा वैसे Nazul के लिए कहता हूं। उत्तर प्रदेश में एक निगाह दौड़ाइए कि समाज के अंतिम छोर पर बैठे जो गरीब लोग हैं वो Nazul की ज़मीन पर कहाँ काबिज हैं और कितने काबिज हैं, कितने प्रतिशत में, ये ज़रा पता करिए। उनका प्रतिशत पाँच प्रतिशत छः प्रतिशत आ जाए तो बहुत समझिएगा। इलाहाबाद के सिविल लाइंस में Nazul की ज़मीन पर कोठियां हैं और कोठियों की कीमत डेढ़ सौ करोड़, दो सौ करोड़, ढाई सौ करोड़ तक जा रही है, एकड़ों में कोठियां हैं। Nazul उनके लिए तो नहीं बना ना। उत्तर प्रदेश के शायद ही कोई ऐसे दबंग राजनेता हो जिन्होंने Nazul की ज़मीन को अपने अधीन नहीं कर लिया हो कई एकड़। इसीलिए जब योगी आदित्यनाथ ने विधानसभा में बिल वो ले आए, उनकी सरकार ले आई Nazul पर लगाम कसने के लिए, उसको पारदर्शी बनाने के लिए, तो वहां भी बिलबिलाहट हुई, तिलमिलाहट हुई, बड़ों को चोट वहां भी लगी, क्योंकि बिल में जो कहा गया, प्रचार किया गया, वो तो था ही नहीं कि गरीबों को हटा देंगे ना। Nazul के बिल में किसी गरीब को हटाने की बात ही नहीं थी, गरीब को तो और अच्छे मकान देने की बात है उस बिल में। लेकिन गरीब को आगे करके Waqf में माल काटने वाले बचना चाहते हैं और वैसे ही Nazul में भी गरीब को का नाम सामने करके माल काटने वाले बचना चाहते हैं। लड़ाई के लिए पोस्टर गरीब का लगा रहे हैं और तिलमिला खुद रहे हैं, क्योंकि गरीब को तो कुछ मिले नहीं। और गरीब को डेढ़ सौ करोड़ की कोठी उस कौन कब्जा करने देगा? उसको तो एक झोपड़ी मिल जाए, झुग्गी मिल जाए, उतना ही समझ लीजिए बहुत है। तो मुझे लगता है ये दो काम ऐसे हुए जिन्होंने ताकतवर लोगों को बिलबिला दिया। योगी आदित्यनाथ के खिलाफ भी मोर्चाबंदी शुरू हो गई थी उत्तर प्रदेश में। बोले जी क्या गलत कर रहे हैं योगी जी, पूरे प्रदेश में हाहाकार मच जाएगा। अरे भाई क्यों हाहाकार मच जाएगा? कुल पांच हजार दस हजार लोग होंगे जिन्होंने Nazul की अस्सी फीसदी जमीन पर कब्जा किया होगा उत्तर प्रदेश में। वो नाराज भी हो जाएं तो क्या फर्क पड़ता है? जमीन मुक्त हो, उस पर अस्पताल बने, उस पर पार्क बने, जनता की उपयोग की चीजें बने और गरीब के लिए किफ-, किफायती मकान बने। डेढ़ सौ करोड़ की कोठी में आप क्यों रहे Nazul की जमीन पर मुफ्त में?
और वही बात Waqf पर, पर लागू है। यानी मोदी और योगी ने वो नब्ज पर हाथ रख दिया है। क्या? इसीलिए तिलमिलाहट है। और Waqf का भी बिल का जो लोग विरोध कर रहे हैं वो भी कह रहे हैं कि गरीब मुसलमान पर हमला है, और वहां ये Nazul के विधेयक का जो लोग विरोध कर रहे थे वो भी कह रहे थे कि गरीब आदमी पर हमला है। दोनों बिल, Waqf का बिल jpc को चला गया और उत्तर प्रदेश वाला जो Nazul का बिल था वो सेलेक्ट कमेटी को चला गया, प्रवर समिति को। यानी दोनों बिल चर्चा के लिए कुछ समय के लिए अब टल गए, पर दोनों का लक्ष्य एक है, पारदर्शी व्यवस्था, गरीब के नाम पर अमीरों की जेबें भरने का चलन बंद हो। दोनों का लक्ष्य एक है, चाहे वो Waqf का बिल हो और चाहे Nazul का। धन्यवाद।